हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका मेंटोर Arjun_Dua। आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे business mathematics में सेवन चैप्टर Linear Programming का Graphical_Method से सॉल्व करना है जिसको। तो देखिए इसमें सबसे पहले हमारे पास क्या इक्वेशंस किस तरह से गिवन होती है, उनका ग्राफ किस तरह से बनेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास जो है इक्वेशंस गिवन नहीं होंगी, हमारे पास इन इक्वेशंस गिवन होंगी। देखिए इन इक्वेशन का मतलब क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास गिवन हो सकता है a x plus b y greater than and equal to c, या फिर हमें गिवन हो सकती है a x plus b y less than and equal to c. इस तरह से हमारे पास ये क्या है, इन इक्वेशन है जिसमें इक्वल का निशान नहीं होगा। हमारे पास जो है इन साइंस की Help से हमें बताया जाएगा कि ये इन इक्वेशंस हैं। इनको हम क्या कहते हैं, जब हमारे पास जब इक्वल आ जाता है इसके साथ में, तब हम इनको कहते हैं क्लोज्ड हाफ प्लेन्स। क्या कहते हैं, क्लोज्ड हाफ प्लेन्स। इसी तरह से हमारे पास इक्वेशंस और भी गिवन होती हैं। इन इक्वेशंस वो देखिए किस तरह से, जब हमारे पास गिवन होता है a x plus b y greater than c, इसी तरह से a x plus b y less than c, तो यहाँ पर हमारे पास इस तरह से अगर गिवन होगा यानी कि इसमें इक्वल हमारे पास नहीं होगा, तो इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं ओपन हाफ प्लेन्स। तो देखिए इनको जो हम किस तरह से सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो है इन इक्वेशंस को हमें इक्वेशंस कन्वर्ट करना पड़ता है सबसे पहले। तो यहाँ पर देखिए जैसे कि हमारे पास a x plus b y greater than and equal to c है, इसका देखिए इक्वेशन किस तरह से हो जाएगी, a x plus b y, हम क्या कर देंगे इक्वेशन बनाने के लिए इसको इक्वल कर देंगे और इक्वल टू सी लिखेंगे। ये हमारी इक्वेशन बन जाएगी। क्या बन जाएगी, इक्वेशन बन जाएगी। इसकी Help से हमें जो है ग्राफ बनाना होगा, यानी कि इसमें हमें पहले पॉइंट्स फाइंड करने होंगे। हम वो किस तरह से करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पर लिखेंगे x और y के पॉइंट्स हम फाइंड कर रहे हैं। यहाँ पर हमें क्या करना है, सब्स्टिट्यूट करना है x और y की वैल्यू को एक बार जीरो, एक बार x की वैल्यू को जीरो रखेंगे, एक बार इस तरह y की। फिर हमारे पास जो वैल्यूज आएंगी यानी कि जो इधर रिजल्ट बनेगा हमारे पास, उनकी Help से हमें ग्राफ बनाना होगा। तो देखिए किस तरह से हम करेंगे। सबसे पहले हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है उस पर आ जाइए। देखिए यहाँ पे आप अपनी बुक में देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारे पास, draw the graph of the following inequations. तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, इन इक्वेशंस गिवन होंगी और इनका ग्राफ बनाना होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है हमारे पास two x plus y less than and equal to six. तो यहाँ पर हमारे पास क्या इक्वेशन बन गई, two x plus y less than and equal to six. तो देखिए यहाँ पर इसको सॉल्व किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हमने देखा कि यहाँ पर हमारे पास क्या है, इन इक्वेशन है। यहाँ पर हमारे पास साइन आ गया, इक्वल का साइन नहीं है। यहाँ पर हमारे पास जो है स्मॉलर और ग्रेटर का बताया जाएगा कि ये स्मॉलर है या फिर ग्रेटर है। तो उसको जो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, उसके कोरस्पॉन्डिंग यानी कि उसके हमें जो है इक्वेशन बनानी होगी। तो देखिए लीनियर इक्वेशन किस तरह से बन जाएगी, और इसमें हम जो है टू डायमेंशनल का यूज़ करेंगे, यानी कि हमारे पास टू डी ग्राफ बनेगा, यानी कि उस पर एक एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस आएगी। थ्री डी ग्राफ में यानी कि थ्री थ्री डी में जब होता है हमारे पास, उसमें हमारे पास X Y and Z planes बनते हैं। यहाँ पर हमारे पास टू प्लेन्स बनेंगे। लीनियर इक्वेशन में हमारे पास कितने प्लेन्स बनेंगे? टू प्लेन्स बनेंगे। इस बात पर आपने ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमने इक्वेशन बनाई two x plus y equal to six, corresponding हमने एक इक्वेशन बना लिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक बार x की जगह पर आप ज़ीरो पुट करेंगे। तो हमने वही देखिए यहाँ पर बताया है मैंने, एक बार आपने पहले ज़ीरो पुट कर कर दिखाना है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको कर कर दिखाया, आपने भी वैसे ही सॉल्व कर कर दिखाना होगा। तो यहाँ पर हमने टू एक्स था हमारे पास, x की जगह पर हमने ज़ीरो रखा इस तरह से, y की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी सिक्स। तो यहाँ पर हमारे पास y की वैल्यू जो आएगी हमने यहाँ पर लिखी सिक्स। इसी तरह से जब हम y की वैल्यू को ज़ीरो को सब्सटीट्यूट करें तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, थ्री आ जाएगी। तो सब्सटीट्यूट आपको करना आता है। तो अब हमें जो है यहाँ से हमारे क्या पॉइंट्स फाइंड हो चुके हैं, अब इनकी Help से हम ग्राफ बनाएंगे। तो सबसे पहले देखा हमने ग्राफ, हमारे पास दो एक्सिस होती हैं, एक एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस हमारे पास हॉरिजॉन्टल होती है और वाई एक्सिस वर्टिकल होती है, और जहाँ पे दोनों मीट करती हैं वो हमारा ओरिजिन पॉइंट, यानी कि उसको हम ओ नाम देते हैं। अब हम जो है ग्राफ बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो राइट हैंड साइड पर जाएंगी वैल्यूज वो हमारी प्लस में रहेंगी। इसी तरह जो अप जाएंगी यानी कि ऊपर की तरफ जाएंगी वो भी हमारे पास प्लस में रहेंगी, लेकिन जो लेफ्ट हैंड साइड और जो नीचे की तरफ जाएं वो हमारे पास नेगेटिव देगी, यानी कि ये हमारा नेगेटिव, यह भी हमारा नेगेटिव देगा रिजल्ट, और यहाँ पे ये दोनों पॉजिटिव रहेंगे। तो इस तरह से हमने जो इनकी नंबर लिखनी होगी, यानी कि नंबर लाइन हमें इस तरह से बनानी होगी इन ग्राफ्स की। तो देखिए अब किस तरह से हमने इसको रिप्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले हमारे पास x क्या है, ज़ीरो है, तो x zero हमारे पास यहाँ पर होगा। अब y की वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो y की वैल्यू y हमारे पास ये वर्टिकल है, तो यहाँ पर सिक्स देखिए हमने कहाँ लिखा, यहाँ पर, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पॉइंट हो जाएगा। ये हमारा एक पॉइंट बन जाएगा सिक्स का, यानी कि ज़ीरो और सिक्स हमने ए नाम दे दिया, इस पॉइंट को ज़ीरो सिक्स ए पॉइंट का नाम है। अब देखिए यहाँ पर जो थ्री और ज़ीरो है, x की वैल्यू थ्री, x की वैल्यू थ्री हमारे पास यहाँ पर बनेगी, और y की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू ज़ीरो का मतलब ये हमारे पास यहीं पर है, तो यहाँ से हमारे पास ये इक्वेशन बन गई, यानी कि यहाँ पे हमारे पास एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ हो जाएगी, यानी कि ये पॉइंट हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा। फिर आपने क्या करना है, इन दोनों को इस तरह से जो है मैच करना है, दोनों पॉइंट्स को आपने इंटरसेक्ट करना है, यानी दोनों को स्केल की Help से ग्राफ पर आपने ड्रॉ करना है। तो आपके पास इस तरह से जो है एक ग्राफ तैयार हो जाएगा। अब इसमें अब देखिए हमें जो शेडेड रीजन करना होता है वो किस तरह से करते हैं। जो शेडेड रीजन होगा उस पर हम दो तरीके देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, two x plus y less than and equal to six है, तो इसका मतलब क्या है, तो अगर हम यहाँ पर दोनों की वैल्यू अगर जीरो रखें, एक बार x की वैल्यू जीरो रख दीजिए, एक बार y की, यानी कि दोनों को एक साथ रखा तो क्या रिजल्ट होगा, ज़ीरो less than and equal to six. क्या ये बात सही है या फिर गलत है, यानी कि इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है या फिर नहीं। तो जीरो से बड़ा है सिक्स तो ये सही है। अगर ट्रू हो जाती है, सेटिस्फाई हो जाती है कंडीशन, तो आप इस तरफ से जो है ड्रॉ करेंगे। अगर यही इक्वेशन हमारे पास किस तरह से आ जाती, हमारे पास लिखा होता two x plus y greater than and equal to six, तब हम क्या करते, इस तरह से हमारे पास रिजल्ट आता। तो क्या ये बात सही है? नहीं, ये बात सही नहीं है, तो हम इसको बाहर की तरफ लेकर जाते। तो यहाँ पर ये बात पे ध्यान रखना है, जब हमारी कंडीशन सेटिस्फाई होगी तब हमने अंदर की तरफ जाना है, और जब हमारी सेटिस्फाई नहीं होगी इक्वेशन तब हम बाहर की तरफ जाएंगे। तो यहाँ से हमारे पास देखिए इस तरह से जो है इसका ग्राफ बन जाएगा। तो हमने क्या किया था, इस तरफ अंदर की तरफ जाएगा तो हमने अंदर की तरफ यूं करके शेडेड रीजन करना है, पेंसिल से आपने करना है, और फिर आपने इक्वेशन का जो लाइन है आपके पास उस इक्वेशन का आपने नाम भी देना है। यानी कि हमारे पास जो इक्वेशन है टू एक्स प्लस वाई, यहाँ पर हम इक्वेशन देंगे, इन इक्वेशन नहीं देनी, इक्वेशन देनी है, यानी कि two x plus y equal to six. तो इस तरह से जो हमने ग्राफ को ड्रॉ करना होता है। तो यहाँ पर अभी हमारे पास एक एक करके इक्वेशन आ रही है, कई बार हमारे पास दो तीन चार पाँच एक साथ इक्वेशन आ जाती हैं, तो उनका भी ग्राफ देखेंगे कि किस तरह से सॉल्व होगा। तो सबसे पहले हमारे पास सेकंड पॉइंट है, अब देखिए सेकंड पार्ट गिवन है बुक में, देखिए two x plus three y less than and equal to six. तो हमारे पास ये एक इक्वेशन है, इसकी Help से हमने सबसे पहले क्या करना होगा, ये स्टेप बाय स्टेप ही चलेगा। आपके पास इन इक्वेशन होगी, इन इक्वेशन की Help से आपने कोरस्पॉन्डिंग एक लीनियर इक्वेशन जो है बनानी है। उसके बाद आपने उसमें पॉइंट्स जो है सब्स्टिट्यूट करने हैं, एक बार x की वैल्यू को जीरो रखें, एक बार y की वैल्यू को। हमारे पास x और y के लिए एक हमारे पास सेट बन जाएगा, इस तरह से b के लिए भी हमारे पास एक सेट बन जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास हमने पहले वो करना है, पॉइंट्स जब हम फाइंड कर लेंगे उसके बाद ग्राफ बनाना है। तो इस तरह से आपने स्टेप बाय स्टेप करना है। तो यहाँ पर हम इक्वेशन बना रहे हैं two x plus three y equal to six. तो क्या कर दिया हमने इक्वेशन में इक्वल लगा दिया। पहले हमारे पास क्या था, लेस देन का साइन था, फिर हम किसको ले आए, इक्वल को ले आए। इक्वल जब भी हमारे पास आ जाता है वो इक्वेशन बन जाएगी। तो यहाँ पर हमारे पास two x plus three y equal to six हो गया। अब यहाँ पर एक बार आपने x की वैल्यू को ज़ीरो रखा, अगर आप x की वैल्यू को ज़ीरो रखते हैं तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, एकदम बता रहे हैं आप सही, टू आ जाएगी। तो हमने वही लिखी, देखिए x की वैल्यू ज़ीरो, x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू टू आ जाएगी। इसी तरह जब हम y की वैल्यू को ज़ीरो रखें, x की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री आ जाएगी। यहाँ पर हम कोई भी पॉइंट सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर ज़ीरो करके दिखाया, आप वन टू थ्री कोई भी आप नंबर ले सकते हैं जैसा कि आपको अच्छा लगता हो। तो यहाँ पर हमने जो है ज़ीरो पुट कर कर देखा, तो हमने यहाँ पर ज़ीरो लगाया तो y की वैल्यू टू आ जाएगी। इसी तरह से जब हम x में या फिर y में, y में अब ज़ीरो लगा रहे हैं तो x की वैल्यू थ्री आ जाएगी। तो यहाँ से अब हमारे पास जो है एक टेबल बन जाता है इस तरह से। देखिए अब इसकी Help से हमें जो है ग्राफ बनाना होगा। तो यहाँ पर जो नंबर है वो देखिए, पहले हमारे पास है x की वैल्यू ज़ीरो, दोनों की वैल्यू हमारे पास ज़ीरो यहीं रहेगी।
दोनों की वैल्यू ज़ीरो हमारे पास यही रहेगी, y की वैल्यू टू है, y ऊपर की तरफ जाएगा और पॉजिटिव है तो इसलिए ऊपर की तरफ जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास टू देखिए यहाँ पर बन जाएगा, तो ये हमारा पॉइंट आ जाएगा इस तरह से। इस तरह से y ज़ीरो है तो y तो ज़ीरो यहीं रहेगा। अब क्या होगा, x three है, पॉजिटिव है तो राइट हैंड साइड जाना है, अगर नेगेटिव होता तो लेफ्ट हैंड साइड देखते। तो यहाँ पर हमारे पास ये दो पॉइंट्स बन गए हैं। अब इन दोनों पॉइंट्स को आपने इस तरह से ज्वाइन करना है। उसके बाद जो है आपके पास एक बाउंडेड रीजन बन जाएगा, आपके पास अनबाउंडेड नहीं रहेगा, बाउंडेड बन जाएगा, यानी कि वो सारी तरफ से बंद होगा। तो इस तरह से हमारे पास देखिए ये ग्राफ बना है। तो अब क्या करेंगे, इन पे हम नाम दे देते हैं जो हमारे पास पॉइंट्स थे, जैसे कि ज़ीरो और टू था, x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू टू को हमने नाम दिया a। इसी तरह से जो थ्री और ज़ीरो का है, ये बात भी आपने ध्यान रखनी है। पहले हम x की वैल्यू को लिखेंगे, पहले किसकी वैल्यू को लिखना है, x की, और फिर y की। आपने y x करके नहीं लिखना, एक्स वाई कर कर ही लिखना है। तो आपने हर एक पॉइंट को इस तरह ही लिखेंगे, इस तरह पे नहीं लिखना। तो यहाँ पर हमारे पास जो है अब चेक करेंगे कि दोनों पर ज़ीरो लगाकर, यानी कि जो इन इक्वेशन है, इन इक्वेशन में ज़ीरो दोनों तरफ लगाएं, x की वैल्यू पे भी ज़ीरो, y की भी ज़ीरो लगाएं। तो यहाँ पर हमारे पास zero less than and equal to six, यानी कि सिक्स हमारे पास क्या कहता है, बड़ा है। कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, एकदम ट्रू बता रहा है। अगर ट्रू है तो अंदर की तरफ आएंगे, तो हमने अंदर की तरफ कलर कर दिया, यानी कि पेंसिल से शेड कर दी है। इसी तरह से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, थर्ड पार्ट गिवन है इसी में हमारे पास x plus two y greater than one. तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, ग्रेटर देन आ गया। पहले क्या था, लेस देन था, तब भी हमारे पास वही रिजल्ट हो, सही हो रहा था और अभी भी हमारे पास वैसे ही होगा। अब यहाँ पर हम जब चेक करेंगे तब हमारे पास कंडीशन क्या बन जाएगी, दोनों तरफ हम पहले चेक कर लेते हैं कि हमारे पास ट्रू स्टेटमेंट है या फिर फॉल्स है। तो यहाँ पर अगर x की जगह पे जीरो और y की जगह जीरो अप्लाई करते हैं तो क्या रिजल्ट होगा, zero greater than one, greater than and equal to one. क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई है, जीरो क्या बड़ा है वन से, नहीं, जीरो बड़ा नहीं है, वन बड़ा है, तो इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गई, फॉल्स हो गई। इसीलिए हम जीरो से दूर जाएंगे। अगर हमारी स्टेटमेंट ट्रू होती है, सेटिस्फाई होती है, तब हम जीरो के पास आते हैं, यानी कि अंदर तरफ जाएंगे। अगर वो हमारी स्टेटमेंट जो है सेटिस्फाई नहीं करती, वो फॉल्स आती है, तब हम जीरो से दूर जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास इक्वेशन जो है क्या बन जाएगी, x plus two y equal to one हमने जो है इक्वेशन बना ली है। इसके कोरस्पॉन्डिंग हमने इक्वेशन बना ली है। इसका मतलब ये है कि नंबर हमने चेंज नहीं करने, बस साइन जो दिया गया है हमने वो चेंज किया है। तो ये एक लीनियर इक्वेशन है। तो यहाँ से अब हम एक बार क्या करेंगे, x की वैल्यू को जीरो, एक बार y की वैल्यू को जीरो। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, मैंने जैसे कि आपको बताया है, हम कोई भी नंबर जो है सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए जब मैंने x की वैल्यू को वन रखा x की वैल्यू को वन रखा, y क्या आ जाएगा, जब आप इस तरह से सॉल्व करेंगे तब आपको पता लग जाएगा आपकी y की वैल्यू जो है ज़ीरो आएगी। अगर हम x1 put करते हैं इस इक्वेशन में तब y की वैल्यू ज़ीरो आएगी। इसी तरह से जब हम y की वैल्यू वन सब्सटीट्यूट करते हैं, y की वैल्यू क्या करेंगे, वन सब्सटीट्यूट करेंगे तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, माइनस में वन। तो यहाँ पर देखिए हमने वो किया, आपने एक एक कर कर पुट कर कर देखना है। जैसे देखिए मैंने यहाँ पर दो इक्वेशंस, दो पॉइंट्स लिए, तो आप तीन भी पॉइंट्स ले सकते हैं, हमारा इक्वेशन उसमें जो है Solution गलत नहीं होगा, वो आप उसमें तीन भी ले सकते हैं और दो भी ले सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे आप दोनों और तीनों दोनों भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब देखिए क्या होगा, अब इनकी Help से हमें क्या करना है, ग्राफ बनाना है। तो देखिए किस तरह से बन जाएगा। सबसे पहले एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल लाइन लगा दी है, जहां दोनों मीट कर गई वो हमारा ओरिजिन पॉइंट, और फिर जो राइट हैंड साइड है वो हमारी पॉजिटिव रहेगी। इस तरह जो ऊपर है वो भी पॉजिटिव रहेगी और जो नेगेटिव होगी वो नीचे की तरफ जाएगी, एक नेगेटिव वो वाई एक्सिस में, एक एक्स एक्सिस में लेफ्ट हैंड साइड की तरफ नेगेटिव जाएगा रिजल्ट हमारा। तो देखिए इस तरह से ग्राफ बनाना है, आपने ग्राफ बुक पर ही बनाना है। तो यहाँ से हमारे पास जो है ग्राफ बन गया इस तरह से। फिर हम क्या करेंगे, इनमें जो हमारे पॉइंट्स आए हैं उनको हम इसमें प्लॉट करेंगे। तो सबसे पहले x की वैल्यू वन, तो x की वैल्यू वन है यानी कि वो हमारे पास x axis में राइट हैंड साइड मिलेगा। अगर पॉजिटिव है तो हम राइट हैंड साइड देखेंगे कि हमारा वन कहाँ पर है, वन हमारा यहाँ पर होगा और y zero है तो y zero हमारे पास यही रहेगा। तो यहाँ पर हमारे पास इस तरह से ये पॉइंट आ जाएगा। अगर मान लीजिए हमारे पास क्या होता, y की y की वैल्यू वन या टू होती, पॉइंट हमारा देखिए x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू, मान लीजिए इसको हम करते तो किस तरह से करेंगे, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू, तो आपने इस तरह से इस पॉइंट पर करना होगा। तो इस तरह भी हमारे पास सम आएंगे, उनको भी मैं आपको करवाऊंगा कि किस तरह से सॉल्व होगा। तो यहाँ पर हमने वन और जीरो सब्सटीट्यूट किया, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू जीरो, तो यहाँ पॉइंट बन जाएगा। इसी तरह से x की वैल्यू माइनस वन, y की वैल्यू वन, x की वैल्यू क्या है माइनस वन, y की वैल्यू देखिए y की वैल्यू प्लस वन है, x की वैल्यू माइनस है, x की वैल्यू माइनस है तो वो लेफ्ट हैंड साइड मिलेगी, y की वैल्यू पॉजिटिव है तो अप मिलेगी यानी कि ऊपर की तरफ मिलेगी। तो यहाँ पर हमने देखा हमारा वन यहाँ पर है और ये माइनस वन यहाँ पर है। आपने इस तरह मीट नहीं करना, इसको किस तरह करेंगे, ऊपर की तरफ लेके जाएंगे और इसको लेफ्ट हैंड साइड की तरफ लेके जाएंगे। यहाँ दोनों मीट कर जाएंगी, वो हमारा क्या पॉइंट होगा, वन माइनस का और वन, तो ये हमारा ये पॉइंट बन जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पर हमारे पास ये दोनों पॉइंट्स आ गए हैं, देखिए इस तरह से। अब क्या करना है, आपने स्केल की Help से इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करना है। आपने एकदम एग्जैक्ट पॉइंट से ज्वाइन नहीं करना, आपने थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही दिखाना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर कर दिखाया एक्स्ट्रा, आपने भी एक्स्ट्रा में रखना है थोड़ा सा। अब क्या होगा, आपने जैसे कि चेक कर लिया इक्वेशन, अब ये ट्रू है या फॉल्स हम पहले ही चेक कर चुके हैं। क्या थी स्टेटमेंट, फॉल्स थी, यानी कि जो हमारा ज़ीरो है उसकी तरफ हमें नहीं जाना। तो देखिए ज़ीरो हमारा इस तरफ है तो हम अंदर की तरफ नहीं आ रहे, हम इस तरफ नहीं जा रहे, हम किधर जा रहे हैं, बाहर की तरफ, तो हमने बाहर की तरफ शेड करना है। तो इस तरह हमारा जो है ये Solution होगा। इसी तरह से देखिए नेक्स्ट क्या है हमारे पास fourth part, three x minus five y plus eight greater than and equal to zero. तो हमारे पास इन इक्वेशन गिवन है, यहाँ पर देखिए इन इक्वेशन है, इसको सबसे पहले इक्वेशन हम बनाएंगे। तो हमने इक्वेशन बनाई three x minus five y plus eight equal to zero. हमने सबसे पहले इक्वेशन ये तरह बनाई three x minus five y plus eight equal to zero. फिर हमने क्या किया, एट को लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड ले गए, जिससे वो माइनस हो गया। अब इसमें हमने एक बार वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना है, कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, वन टू थ्री फोर, एक वैल्यू को एक बार आपने रखना है। अगर आपने x की वैल्यू वन रखी है, फिर आप उससे y की वैल्यू को फाइंड करेंगे, फिर हम y या फिर x की वैल्यू फिर से दोबारा वही प्रोसेस आ जाएगा। हमने क्या किया है, x की वैल्यू को एक बार फोर सब्स्टिट्यूट किया, तो आप इस इक्वेशन में x की जगह पर फोर रखेंगे तो देखिए क्या रिजल्ट आ जाएगा। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व इधर आकर माइनस का होगा, minus eight minus twelve minus twenty, minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, दोनों तरफ माइनस है तो वो कैंसिल हो जाएगा और रिजल्ट हमारे पास क्या बन जाएगा, फोर बन जाएगा। आपने इस तरह से सोल्व करना है। फिर हमारे पास जो है एक नंबर आ जाएगा, यानी कि हमारे पास दो पॉइंट्स आ गए फोर एंड फोर। तो हमने उसको एक टेबल बनाया था, उसके अंदर लिखना है x की वैल्यू फोर और y की वैल्यू भी हमारे पास रिजल्ट में फोर आया है, इसलिए हमने यहाँ पर फोर लिखा। अब इसी तरह से अब हमने x की वैल्यू के ऊपर रखा, अब हम दोबारा भी x की वैल्यू को रख सकते हैं लेकिन फोर नहीं रखना, अब कोई और नंबर रखना है। तो हमने यहाँ पर y की वैल्यू या फिर x की वैल्यू कोई भी दोनों में से एक एक बार यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करेंगे, दूसरी वैल्यू से हम फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास y की वैल्यू हमने अगर वन रखी है तो इक्वेशन में हम सब्स्टिट्यूट करते हैं तो हमारे पास जो है x की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस वन आ जाएगी। तो हमने वही किया, x की वैल्यू माइनस वन देगी और जब हम y की वैल्यू वन सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये हमारे पास ये टेबल बन जाता है इस तरह से। अब इसकी Help से हमें ग्राफ बनाना होगा। तो सबसे पहले एक y axis और एक x axis लेंगे। Y axis हमारे पास वर्टिकल होगी और x axis horizontal होगी, जहां दोनों मीट कर जाएंगे वो हमारा ओरिजिन पॉइंट होगा। फिर हम उस पर जो है नंबर प्लॉट करेंगे, उसके बाद हमारा ग्राफ देखिए तैयार हो जाएगा फोर एंड फोर। एक्स की वैल्यू फोर हमारे पास यहाँ पर, वाई की वैल्यू फोर हमारे पास यहाँ पर, तो दोनों हमने इस तरह से लेकर गए तो हमारे पास ये पॉइंट आ गया। इसी तरह से एक्स की वैल्यू माइनस वन किधर मिलेगी आपको, एकदम सही बता रहे हैं, लेफ्ट साइड मिलेगी, और y की वैल्यू वन प्लस में ऊपर की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास ये रही, तो हमने दोनों तरफ आगे आगे किया तो हमारे पास ये पॉइंट आ गया। तो अब इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह से आपने ज्वाइन करना है तो आपके पास क्या बन गई, एक लाइन बन गई, इस इक्वेशन बन गई। और ये जो शेडेड रीजन हमने किया है इसका मतलब ये है कि ये जो इन इक्वेशन है, ये जो इन इक्वेशन है इसके अंदर जितने भी ये वाले पॉइंट्स होंगे, ये वाले जितने भी पॉइंट्स होंगे, कोई भी पॉइंट ले लीजिए, जैसे कि यहाँ पर देखिए अब हमारे पास मान लीजिए ये पॉइंट आ जाता है यहाँ से थ्री और यहाँ पे ये थ्री, तो ये भी हमारे पास जो है इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, यानी कि जितना भी हमारे पास बना है पॉजिटिव तरफ या नेगेटिव तरफ वो सभी इसको सेटिस्फाई करेगा। तो हम जैसे कि नंबर प्लॉट कर रहे हैं तो नंबर हमने यहाँ पर प्लॉट किया four four and minus one one, तो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई थी। अब हमने ये चेक करना है कि ये क्या अंदर की तरफ जाएगा या फिर बाहर की तरफ जाएगा। वो किस तरह से, जो हमारे पास इन इक्वेशन है उसमें आपने सब्स्टिट्यूट करना है। क्या सब्स्टिट्यूट करना है, एक्स और वाई दोनों की वैल्यू ज़ीरो एक साथ ही सब्स्टिट्यूट करनी है। तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, वाई की वैल्यू ज़ीरो हो गई। फिर ये क्या कहता है, एट बड़ा है ज़ीरो से, क्या है, eight is greater than eight बड़ा है और इक्वल है ज़ीरो के। तो यहाँ पे एक कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि एट बड़ा है, स्टेटमेंट ट्रू है, सेटिस्फाई है। तो हम ज़ीरो की तरफ आएंगे, तो ज़ीरो की तरफ तो हमारे पास ज़ीरो यहाँ पर है, तो अंदर की तरफ यहाँ पर इस तरह से हम आएंगे, तो ये हमारे पास जो है शेडेड रीजन इसका बन जाएगा। फिर हमने इन पर नाम भी ध्यान रखना है, इनको आपने लेबलिंग अच्छे से करनी है। जैसे कि यहाँ पर देखिए एक्स एक्स डैश, यानी कि एक्स पॉजिटिव है, ये एक्स डैश का मतलब एक्स नेगेटिव, इस तरह से वाई पॉजिटिव, वाई नीचे नेगेटिव हो जाएगा। फिर हमने जो है यहाँ पर इस तरह से इन इक्वेशन को इक्वेशन पे जब हमने कन्वर्ट किया था उसका भी नाम लिखना है कि ये जो लाइन, ये जो हमारे पास लाइन बनी है वो कौन सी इक्वेशन की Help से बनी है, उसका नाम भी हमारे पास आएगा। तो इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, फिफ्थ पार्ट है। गिवन है हमें statement x plus two y, x plus two y greater than six, क्या है, x plus two y greater than six, तो हमारे पास ये है। तो देखिए अब हमारे पास ये क्या बन जाएगा, अब हमारे पास पहले क्या आई थी, greater than and equal to आया था, अब यहाँ पर हमारे पास क्या बना है, सिर्फ और सिर्फ ग्रेटर देन बना है, पहले इक्वल टू भी था लेकिन अब नहीं है। तो इसका रिजल्ट क्या होगा इस ग्राफ पर, तो देखिए रिजल्ट हमारे पास सेम ही रहेगा, बस जो लाइन जो हम ड्रॉ करते हैं वो थोड़ी सी अलग हो जाएगी। तो देखिए किस तरह से होगी। सबसे पहले इन इक्वेशन को हमने क्या करना है, इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। एकदम सही बताया आपने, हमने इक्वेशन में कन्वर्ट किया। एक बार x की वैल्यू को हमने ज़ीरो रखा, जिससे y की वैल्यू हमारे पास थ्री आ गई। इसी तरह जब हमने y की वैल्यू को या फिर x की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट किया, अब मान लीजिए हमने यहाँ पर x की वैल्यू अगर फोर रखी तो y की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो यहाँ पर हमने इस तरह से सब्स्टिट्यूट करना है। अब क्या होगा, अब ये जो पॉइंट्स हमारे पास आए हैं इनकी Help से ग्राफ हमने बनाना है। तो देखिए ग्राफ हमारा कुछ इस तरह से बनेगा, y axis और एक्स एक्सिस रहेंगी, जहाँ दोनों इंटरसेक्ट हो गई वो हमारा ओरिजिन पॉइंट, और right hand side positive value, left side negative. इसी तरह ऊपर की तरफ पॉजिटिव, नीचे की तरफ नेगेटिव होंगी। अब देखिए यहाँ पर हम जो है नंबर को सब्स्टिट्यूट करते हैं, क्या रिजल्ट बन जाएगा। तो x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू थ्री, तो यहाँ पर हमारे पास पॉइंट बन गया। इसी तरह से x की वैल्यू फोर हमारे पास यहाँ पर होगा और y की वैल्यू वन हमारे पास यहाँ पर है, तो दोनों को हमने इस तरह से लेकर आए तो हमारे पास ये पॉइंट आ गया। फिर हमने इन दोनों को मैच करना है, यानी कि इंटरसेक्ट करवाना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है इनमें, तो हमने ये लाइन ड्रॉ कर दी।
ये जो लाइन ड्रॉ होगी, ये जो लाइन ड्रॉ होगी, ये इस बार पता है कौन सी लाइन होगी, डॉटेड लाइन होगी, यानी कि इस तरह से हमारे पास ये लाइन ड्रॉ होगी, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, इक्वल टू में नहीं है, इसको हम डॉटेड लाइन भी कर सकते हैं। अगर हम इसको पूरी एग्जैक्ट लाइन बनाते हैं, यानी कि इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करते हैं, तब हम क्या करेंगे, इसको पहले हम क्या करते थे, इसे जोड़ देते थे, इस तरह से करते थे शेड, लेकिन अब इस तरह से हमने शेड नहीं करना, हमने शेड जो है किस तरह से करना है, हल्का सा इससे ऊपर ही रखना है, इसको टच नहीं करना। टच क्यों नहीं करना, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास इक्वल का निशान नहीं है, इक्वल का सिंबल यहाँ पर नहीं है, तो हम उस लाइन से टच नहीं कर सकते। अगर लाइन से टच करना है तो डॉट लाइन हमें ड्रॉ करनी होगी, नहीं तो हमें इस तरह से करना होगा। तो देखिए हमने हमारे पास दोनों तरफ के हमने सीख लिए। जब हमारे पास साइन जो है इक्वल टू में भी हो, यानी कि less than and equal to हो, greater than and equal to हो, वो दोनों सीखे। इसी तरह से हमने लेस देन और ग्रेटर देन का सीखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास लेस देन का है, तो देखिए क्या हो जाएगा, टू एक्स हमारे पास क्या इक्वेशन है, क्या इन इक्वेशन है, two x minus y less than six. तो यहाँ पर हमारे पास ये इक्वेशन है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या रिजल्ट बनेगा, देखिए सबसे पहले आपने इक्वेशन को ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे हमने एक जो है इक्वेशन लिखी है, linear equation two x minus y equal to six. तो यहाँ पे ध्यान रखना है साइन जो है चेंज हो जाएगा, इक्वल टू का साइन आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, एक बार x की वैल्यू को ज़ीरो और एक बार दूसरी वैल्यू को आपने सब्स्टिट्यूट करना है, या फिर x की वैल्यू ज़ीरो और y की वैल्यू ज़ीरो को हमने रखकर सोल्व करना है। अगर मान लीजिए हमने x की वैल्यू को थ्री यहाँ पर रखा, x की वैल्यू हमने यहाँ पर थ्री रखी, तो यहाँ पर क्या रिजल्ट बन जाएगा, आपने इस तरह से सोल्व करा, सोल्व कर कर देखना है, आपके पास जो है y zero आ जाएगा। जब आप x की वैल्यू थ्री इस इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करेंगे तो थ्री और ज़ीरो का एक पेयर बन गया। इस, इसी तरह आप दूसरा पेयर बनाते हैं हम, एक बार x की वैल्यू को अगर हम फोर सब्स्टिट्यूट करते हैं, मान लीजिए हमने x की वैल्यू को यहाँ पर फोर सब्स्टिट्यूट किया, तो यहाँ पर y की वैल्यू क्या आ जाएगी, इस तरह से आपने सोल्व किया तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी वो रहेगी y equal to to, यानी कि हमारे पास क्या इक्वेशन क्या बन जाएगी वैल्यू टू। तो यहाँ पर हमारे पास ये दो जो है पेयर्स बन गए हैं। अब इनकी Help से हमें ग्राफ ड्रॉ करना है, तो देखिए किस तरह से हो जाएगा। तो सबसे पहले हमने क्या करना होता है, एक एक्स एक्सिस एक वाई एक्सिस, इन नंबर्स को देख के, इन पेयर्स को देख के हमने जो है अपने इनका गैप देखना होता है। आपने इस बात पर भी ध्यान रखना है कि गैप इनका यहाँ पर सेम होना चाहिए, जितना गैप हमारा यहाँ पर होगा, जितना गैप अगर यहाँ पे है और उतना ही गैप हमारा यहाँ पर भी होना चाहिए। तो देखिए अब हमारे पास क्या रिजल्ट हो जाएगा। अब x की वैल्यू हमें क्या रखनी है, देखिए यहाँ पर x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू ज़ीरो, तो y की वैल्यू ज़ीरो और x की वैल्यू थ्री हमारे पास ये पॉइंट बन जाएगा।
इसी तरह अब हम y की वैल्यू जो है हमारे पास टू है और x की वैल्यू फोर है, तो ये दोनों देखिए कहाँ आपको दिख रहे हैं इंटरसेक्ट होते हुए इस पॉइंट पर, तो ये हमारा पॉइंट बन जाएगा। फिर आपने एक लाइन ड्रॉ करनी है इस तरह से। अब ये चेक करना है कि ये शेड जो है ज़ीरो की तरफ जाएगा या फिर उससे दूर जाएगा, ज़ीरो के पास आएगा या फिर ज़ीरो से दूर जाएगा, तो वो देखिए किस तरह से होगा। तो यहाँ पर हमारे पास ये जो लाइन ड्रॉ हो चुकी है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास जो इन इक्वेशन है, इन इक्वेशन में आप दोनों को ज़ीरो रखें, x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू ज़ीरो, तो यहाँ पर रिजल्ट हमें ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा। और इसके बाद हमारे पास क्या बन जाएगा, देखिए ज़ीरो बन गए और यहाँ पर क्या है लेस देन सिक्स, तो ये बात हमारे पास सही है, ज़ीरो छोटा है सिक्स से, सिक्स बड़ा है, सिक्स बड़ा है ज़ीरो से। तो यहाँ पर हमारे पास ज़ीरो लेस देन सिक्स दिया गया है स्टेटमेंट, यानी कि ये जो है इक्वेशन ट्रू है, ट्रू है, सेटिस्फाई हो रही है, तो आप ज़ीरो की तरफ जाएंगे, तो हम ज़ीरो की तरफ आ गए इस तरह से। तो यहाँ पर हमारे पास इस तरह से ये इक्वेशन बन जाएगी, यानी कि इस तरह से इसका Graphical_Method जो है हमने सॉल्व करना है। इस तरह से देखिए नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास question number two. Question number two का हमारे पास फर्स्ट पार्ट है x plus y less than and equal to six, x greater than and equal to one, y greater than and equal to one. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास ये इक्वेशंस गिवन है और इसमें हमें करना क्या है वो देखिए आप अपनी बुक में, find the solution set of the following systems of linear constraints graphically. तो यहाँ पर हमारे पास जो है लीनियर कॉन्स्टेंट्स दिए गए हैं, यानी कि हमारे पास अब पहले क्या था, एक इन इक्वेशन, सिर्फ और सिर्फ एक इक्वेशन हमने जो है सॉल्व कर कर ग्राफ पे प्लॉट करनी थी, लेकिन अब हमारे पास जो है तीन इक्वेशन बन गए। देखिए x plus y less than and equal to six, x greater than equal to one, y greater than and equal to one. तो यहाँ पर हमारे पास थ्री कॉन्स्टेंट्स आ गए, यानी कि इन तीनों की Help से इन तीनों को ही हमने ग्राफ में प्लॉट करना है। तो देखिए इसको किस तरह से करेंगे, पहले एक एक कर कर सीखा हमने कि अगर एक इक्वेशन होगी तो किस तरह से होगा। अब यहाँ पर हमारे पास दो, अभी देखिए यहाँ पर बड़ी इक्वेशन हमारे पास सिर्फ एक है, लेकिन आगे हमारे पास अगले पार्ट में दो इन इक्वेशंस बन जाएंगी, यानी कि ये जो जैसे कि x plus y हमारे पास एक साथ है वो अगली बार दो में आएगा, तीन में आएगा। तो देखिए यहाँ पर किस, किस तरह होगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए अगर हमारे पास x की वैल्यू ज़ीरो है तो x की वैल्यू मान लीजिए वन है, ज़ीरो को छोड़िए एक बार मान लीजिए x की वैल्यू क्या है वन है, तो आप क्या करेंगे, आप उसको पैरेलल ड्रॉ करेंगे, किसके पैरेलल, y axis के। अगर आपको पता था तो अच्छी बात, नहीं पता तो आप यहाँ पर देखेंगे कि x की वैल्यू अगर वन या टू कुछ भी है और उसमें y की वैल्यू ज़ीरो है, y की वैल्यू अगर ज़ीरो है और x की वैल्यू कुछ दी गई है तो वो पैरेलल ड्रॉ होगी y axis के। इसी तरह से जब y की वैल्यू कुछ दी हो, y की वैल्यू वन टू थ्री समथिंग कुछ हो और x की वैल्यू ज़ीरो रहे, तब वो x axis के पैरेलल ड्रॉ होगी। तो देखिए किस तरह से करना है।
हमारे पास ये इक्वेशन है। सबसे पहले इसको क्या करना है, कॉरस्पॉन्डिंग लीनियर इक्वेशंस ड्रॉ करनी है। तो linear equation x plus y equal to six हो जाएगी और इस तरह से हमें ये भी ड्रॉ दिखाना होगा x इक्वल टू वन और इसी तरह y इक्वल टू वन। तो ये हमारे पास क्या आ गई, इक्वेशंस आ गई, इनकी वैल्यू आ गई। देखिए यहाँ पर ये दोनों वैल्यूज़ हैं। इस इक्वेशन की Help से अब हम फाइंड करेंगे हमारे पॉइंट्स, यानी कि पेयर फाइंड करेंगे, उनको ग्राफ में प्लॉट करते हैं। मान लीजिए x की वैल्यू अगर हमने ज़ीरो रखी, x की वैल्यू ज़ीरो है, y की वैल्यू क्या आ जाएगी, आपने इस तरह से सोल्व करके देखा तो आपको पता लगेगा कि y की वैल्यू सिक्स है। अब इसी तरह अगर हम y की वैल्यू को रखते हैं ज़ीरो तो देखेंगे सोल्व कर कर हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी सिक्स, तो हमने वहाँ पर लिख दिया सिक्स। तो ये हमारे पास दो पेयर बन गए। इस तरह आप तीन पेयर में भी लिख सकते हैं। तो दो पेयर हमारे बन चुके हैं, दो कम से कम हमारे पास होने चाहिए, तो दो हमने ड्रॉ किए। अब क्या होगा, इनकी Help से अब ग्राफ बनाते हैं। तो x की वैल्यू ज़ीरो, यहाँ पर y की वैल्यू सिक्स है, y की वैल्यू सिक्स है, वो पॉजिटिव है तो वो ऊपर रहेगा। इसी तरह से अब क्या है, x six है, x हमारे पास सिक्स पॉजिटिव है, राइट हैंड साइड मिलेगा, और y ज़ीरो है तो इस तरह हमारे पास बन जाएगा। फिर इन दोनों पॉइंट्स को आपने ज्वाइन करना है इस तरह से। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो x की वैल्यू वन है, अब x की वैल्यू वन, x की वैल्यू हमारे पास अगर वन है तो इसमें y की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो होगी। तो आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि आपके पास सिर्फ एक x की वैल्यू ही गिवन है तो y की वैल्यू हमारे पास नहीं है। तो आपने इसमें y एज्यूम कर कर ही रखना है कि इसमें y जो है वो ज़ीरो ही है। तो हमने देखा x इक्वल टू वन, तो x इक्वल टू वन हमारे पास तो ये पॉइंट बनेगा। अब हम लाइन किस तरह ड्रॉ करेंगे, एकदम सही बताया, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था पैरेलल ड्रॉ होगी अगर y ज़ीरो है और x की वैल्यू कोई हमें गिवन है, समथिंग वन टू थ्री कुछ भी गिवन है तो पैरेलल ड्रॉ हो जाएगी। तो ये देखिए हमने इसके y axis के एकदम पैरेलल ड्रॉ की। इसी तरह से y हमारे पास क्या है, y वन दिया है और x हमारे पास इसमें भी नहीं है, x इसमें नहीं है तो हम क्या मानेंगे कि वो x ज़ीरो है। X ज़ीरो है तो वो मैंने भी आपको बताया पैरेलल ड्रॉ हो जाएगी x एक्सिस के अगर उसमें जो है x ज़ीरो है। तो इस तरह हमारे पास जो है इक्वेशंस बन गई। उसको लाइन हमारे पास ये तीन आ जाएंगी। देखिए एक वन वाली x के लिए पैरेलल टू वाई एक्सिस, इसी तरह एक वाई एक्सिस हमारे पास बनेगी पैरेलल टू एक्स एक्सिस वन के लिए, और इसी तरह से ये हमारे पास इन इक्वेशन को सॉल्व कर कराई थी। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास ये बाउंडेड रीजन बन चुका है। अब यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि x की वैल्यू अगर हम x और y दोनों की वैल्यू इस इक्वेशन में ज़ीरो रखते हैं, रिजल्ट क्या देगा। X और y दोनों ज़ीरो रखे और हमारे पास इस तरह से ये सेटिस्फाई बन जाएगी इक्वेशन या नहीं बनेगी। देखिए जब हमने इन दोनों को ज़ीरो किया तो क्या बन जाएगा, zero less than and equal to six. तो ज़ीरो जो लेस है सिक्स से, सही है, ट्रू है, सेटिस्फाई हो रही है। तो हम क्या करेंगे, अंदर की तरफ आएंगे। देखिए इस तरह से आपने इसको अच्छे से समझना है तो देखिए किस तरह से रहेगा।
हम क्या करेंगे, अंदर की तरफ आएंगे। इस लाइन से हमने इस तरह से ड्रॉ किया, या फिर एक एरो भी हम लगा सकते हैं इस तरफ से छोटा सा। और अब क्या करना है, अब हम x equal to one हमारे पास ये है, देखिए यहाँ पर x greater than and equal to one, तो ये हमारे पास क्या सेटिस्फाई हो गई या नहीं होगी। तो यहाँ पर x की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी, ये कहता है x जो हमने ज़ीरो रखा वो ज़ीरो बड़ा है वन से, क्या ये सही बात है? नहीं, ये सही बात नहीं है, इसलिए हम कहाँ जाएंगे, बाहर की तरफ जाएंगे। इस तरह से जो है बन जाएगा। देखिए फिर हमने इस तरफ का एरो लगाया। अब क्या करेंगे, इसी तरह y पे भी चेक कर लेते हैं। Y अगर ज़ीरो रखते हैं तभी हमारे पास यही बनेगी, ज़ीरो बड़ा है वन से, गलत है, सेटिस्फाई नहीं होगी, तो ये फॉल्स है, तो इसलिए हम इसको बाहर की तरफ करेंगे इस तरह से। तो देखिए अब जो ये तीनों हमारी एक ही जगह पर कहाँ बन रही हैं, अगर ध्यान से देखें, देखिए ब्लैक, ब्लू और ब्राउन हमारे पास कहाँ पर आ रहा है, एकदम इस रीजन में हमारे पास तीनों आ रहे हैं, तो इसी रीजन को हम लेंगे, बाकी रीजन को हम छोड़ देंगे। तो इस तरह से ये जो हमारा ग्राफ बनेगा वो इस तरह से बनेगा। देखिए हमने ये एरिया जो है शेड करना है, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, इसका रीजन बन जाएगा। यानी कि इसके अंदर जितने भी पॉइंट्स होंगे इस ट्रायंगल में वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे, यानी कि जो इन इक्वेशंस गिवन है उस पॉइंट्स को, उन इक्वेशंस को सेटिस्फाई करेंगे ये सभी पॉइंट जो भी इसके अंदर हम लेते हैं। इसी तरह से सेकंड पार्ट है हमारे पास, सेकंड क्वेश्चन का हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन है, देखिए three x plus four y is greater than and equal to six, five x plus eight y less than and equal to twenty, x and y greater than zero. तो यहाँ पर हमारे पास ये दो इनइक्वेशंस हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको आप ध्यान ना दें, इस पर आप देखें तो आपके पास दो इनइक्वेशंस हैं, इसका मतलब हमारे पास ये है x भी ज़ीरो है और y भी ज़ीरो है। इस पर आपने कंफ्यूज नहीं होना, हमारे पास ये बताया गया है इसमें। तो अब ये दो इन इक्वेशंस हैं, इन दोनों को हमने क्या करना है, पहले इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। तो ये हमने पहली इक्वेशन को कन्वर्ट किया तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी three x plus four y equal to six. इसकी Help से हमने ये इक्वेशन बनाई है। इसी तरह इसकी Help से हमने ये इक्वेशन बनाई, ये इक्वेशन सेकंड हो गई five x plus eight y equal to twenty. अब फर्स्ट इक्वेशन में अगर हम ज़ीरो रखते हैं y को, y को रखते हैं ज़ीरो, x की वैल्यू क्या आ जाएगी टू, एकदम सही बताया। तो यहाँ पर हमने लिखना है टू, आपने सोल्व कर कर देखना है। यहाँ पर आप इसको सोल्व करेंगे जैसे कि हमने पहले किया था put x equal to zero, तो यहाँ पर हमने x की जगह ज़ीरो रखा, y something था तो यहाँ पे हम उसकी वैल्यू रखेंगे। तो इस तरह आपने भी रखनी है, इस तरह से वैल्यू को सोल्व कर कर देखना है आपके पास क्या रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पर अगर हमने y zero रखा, x to आ गया। इसी तरह से अगर हम y को थ्री रखते तो x हमारे पास क्या आ जाएगा, अगर y को हमने यहाँ पर थ्री सब्सटीट्यूट किया तो यहाँ पर हमारे पास क्या बन जाएगा, देखिए three x plus four into three equal to six. इसको हम जब सोल्व करेंगे हमारे पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस टू आ जाएगी। ये ट्वेल्व इधर आकर माइनस होगा, six minus twelve minus six, three x equal to minus six, result minus two. तो यहाँ पर हमारे पास ये माइनस टू आ जाएगा। जब हम y की वैल्यू को थ्री सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, x की वैल्यू हमारे पास माइनस टू आ रही है। अब यहाँ पर हमारे पास एक इन इक्वेशन की Help से, एक इक्वेशन की Help से हमारे पास ये जो है नंबर्स आ गए, ये पेयर आ गए फर्स्ट इक्वेशन के। अब इसी तरह हमने सेकंड इक्वेशन चेक करनी है, five x plus eight y equal to twenty. अगर हम क्या करते हैं, y की वैल्यू अगर ज़ीरो रखते हैं, y की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी, x की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, जब हम एक को ज़ीरो रख रहे हैं तो दूसरे की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ जाएगी। इसी तरह से अगर हम y की वैल्यू को फाइव रखते हैं, y की वैल्यू को अगर हम फाइव रखते हैं, आपने चेक करना है इस तरह से five x plus eight into में फाइव इक्वल टू ट्वेंटी। आप इसको सोल्व करेंगे, आपने जब सोल्व किया तब आपके पास रिजल्ट आ जाएगा x equal to minus four. तो यहाँ पर हमारे पास x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फोर आ गई। अब यहाँ पर हमारे पास दो पेयर्स बन चुके हैं इस इक्वेशन के भी, तो अब इन चारों को आप ग्राफ पे प्लॉट करेंगे। तो पहले फर्स्ट इक्वेशन की Help से देखते हैं कि क्या रिजल्ट बनेगा। x की वैल्यू टू यहाँ पर बनेगी, y की वैल्यू ज़ीरो यहाँ पर, तो ये पॉइंट आ गया हमारे पास। इसी तरह से अब चेक करेंगे x की वैल्यू माइनस टू, y की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू थ्री हमारे पास पॉजिटिव रहेगी, x की वैल्यू माइनस में लेफ्ट हैंड साइड आ जाएगा। फिर हम देखेंगे कि ये दोनों कहाँ पर मैच करेंगे, तो ये पॉइंट बन जाएगा हमारे पास। तो हमने यहाँ पर हमारे पास क्या पॉइंट आ गया, एक ये पॉइंट आ गया। तो आपने क्या करना है, एकदम इन दोनों पॉइंट्स को स्केल की Help से ड्रॉ करना है, एकदम इंटरसेक्ट करना है। तो ये हमारे पास एक इक्वेशन बन जाती है, एक लाइन बन जाती है। फिर हमने इनका नाम भी दिया ए और बी। पहले पॉइंट को हमने लिखा है ए यानी कि टू और ज़ीरो। इस तरह जो बी पॉइंट बनना माइनस टू एंड थ्री हो गया। फिर अब हम क्या करेंगे, सेकंड इक्वेशन पर आ जाइए। सेकंड इक्वेशन है हमारे पास ज़ीरो फोर, वाई की वैल्यू ज़ीरो और एक्स की वैल्यू फोर। तो एक्स की वैल्यू फोर हमारे पास राइट हैंड साइड आएगा, यानी कि ये पॉइंट वाई वैल्यू ज़ीरो है तो ये पॉइंट आ गया। इसी तरह से अब हम क्या चेक करेंगे कि y की वैल्यू हमारे पास है फाइव, x की वैल्यू है माइनस फोर। तो ये देखिए ये दोनों हमने ड्रॉ की इस तरह से, तो ये पॉइंट आ गया हमारे पास। तो हमने इन दोनों को इस तरह से ज्वाइन करना है। अब फिर हम इसमें ये चेक करेंगे कि यहाँ पे हमारे पास अब ये जो कलर यानी शेड होगा वो कहाँ पर आएगा, अंदर की तरफ जाएगा या फिर बाहर की तरफ जाएगा। ये दो लाइन हमने ड्रॉ कर चुके हैं, देखिए इस तरह से।
अब क्या चेक करना है, ये कहाँ पर हमारे पास ट्रू सेटिस्फेक्शन होगा या फिर नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जब हमने इसमें दोनों ज़ीरो रखे तो zero greater than and equal to six, क्या ये स्टेटमेंट सही है? ये क्या कंडीशन सही है? नहीं, स्टेटमेंट सही नहीं है। ज़ीरो हमेशा छोटा होता है तो हम ज़ीरो से दूर जाएंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन आपने ध्यान रखनी है, फर्स्ट इक्वेशन की लाइन कौन सी है, सेकंड की कौन सी है, इसीलिए हम यहाँ पर लिखते हैं जो हमारी इक्वेशन होती है। देखिए इस तरह से हमने लिखा हुआ है, आपने भी लिखना है। अब हम ज़ीरो से दूर जाएंगे, फर्स्ट इक्वेशन के अकॉर्डिंग हम ज़ीरो से दूर गए, तो हमने मान लीजिए यहाँ इस तरह से गए। अब हम क्या करेंगे, दूसरी को चेक करते हैं। तो देखिए दूसरी में हमारे पास क्या है, five x plus eight y equal to zero. तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, दोनों को अगर आप ज़ीरो सब्सटीट्यूट करते हैं तो क्या रिजल्ट आएगा, zero less than and equal to twenty. तो हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। अब क्या होगा, ये कंडीशन सेटिस्फाई है, ज़ीरो छोटा है ट्वेंटी से, सही बात है, तो हम ज़ीरो की तरफ ही आ जाएंगे। तो यहाँ पर हम इस तरफ से आए, तो देखिए ये दोनों हमारे पास कहाँ पर जो है इंटर कॉमन एरिया है, इनका कॉमन एरिया हमारे पास इन लाइन के अंदर ही होगा दोनों के, तो उसको शेड करना है आपने इस तरह से। तो ये रीजन हमारा क्या बन जाएगा, इसका आंसर बन जाएगा, यानी कि इसके अंदर जितने भी पॉइंट्स होंगे वो हमारे इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। तो देखिए आज हमने जो है फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट किया, सेकंड के टू पार्ट्स हमने कंप्लीट किए, सेकंड सम के फाइव पार्ट्स बाकी हम अगली Video में करेंगे। अगर आपको Video अच्छी लगे Video को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको business mathematics से रिलेटेड नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं।